Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Tokyo Olympic में भारत के javelin throw athlete Neeraj Chopra ने गोल्ड मेडल जीतकर नया इतिहास रच दिया है। फाइनल में नीरज ने कमाल का प्रदर्शन किया और सभी दूसरे जेवलिन थ्रोअर एथलीट को पीछे छोड़ते हुए ओलंपिक गोल्ड मेडल भारत के नाम कर दिया। पहली बार ओलंपिक में भारत को ट्रैक एंड फील्ड में कोई मेडल मिला है और वह भी गोल्ड मेडल। नीरज की जो ऐतिहासिक कारनामे की चर्चा खूब हो रही है, तो वहीं नीरज के गोल्डन मेडल जीतने के बाद 2017 का एक पुराना ट्वीट वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने भारत को टोक्यो में मेडल दिलाने की बात पहले ही कर दी थी। 2017 के पुराने ट्वीट में नीरज ने लिखा है कि ढेर सारी शुभकामनाएं, टोक्यो 2020 में देश का नाम हम सब रोशन करके ही रहेंगे। अब नीरज के इस ट्वीट पर भारतीय लोग जमकर कमेंट कर रहे हैं। Neeraj Chopra के गोल्ड मेडल जीतने पर उन्हें हर तरफ से बधाई मिल रही है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय एथलीट नीरज चोपड़ा को शनिवार को भाला फेंक स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीतने के बाद ट्विटर पर बधाई दी और उनकी प्रशंसा के पुल बांधे। रामनाथ कोविंद ने ट्वीट किया कि नीरज चोपड़ा की अभूतपूर्व जीत आपके भाला फेंक में स्वर्ण पदक के नए आयाम स्थापित किए और इतिहास रच दिया। आपने अपने पहले ही ओलंपिक में भारत को ट्रैक एवं फील्ड में पहला पदक दिलाया। आपकी उपलब्धि हमारे देश के युवाओं को प्रेरित करेगी। भारत उत्साहित है, बहुत बहुत बधाई। मोदी ने ट्वीट किया, टोक्यो में इतिहास रच गया। नीरज चोपड़ा ने आज जो हासिल किया है उसे हमेशा याद रखा जाएगा। युवा नीरज ने असाधारण प्रदर्शन किया है। वह काफ़ी जुनून के साथ खेले और उन्होंने शानदार जज्बा दिखाया। Tokyo Olympic 2020 में गोल्ड मेडल जीतने के लिए उन्हें बधाई। बता दें कि फाइनल इवेंट में नीरज चोपड़ा ने दूसरे प्रयास में सत्तासी पॉइंट अंठावन मीटर दूर भाला फेंक कर देश की तरफ से ओलंपिक में व्यक्तिगत गोल्ड पदक जीतने वाले दूसरे खिलाड़ी बने हैं। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.